जाई जी नेंद्रा लास्ट वीक आपड़े दीवाली नो सनीवारतों एक कद मिने था बदाये सारू विश करियू असे फो दा कमिंग यार सोती पहली विश एमां आपड़े अत्यारसुदी पैसा नी करता दा धन तेरस नाम जे अत्तू आपड़ी सोती पहली विश हेल्थ नी जोवी जोई है कोवीड आपने लेसन आपियू हेल्थ केटलू इंपोर्टन छे घम्मे ते पैसा थी मानस बच्यू नती आ इद्धमज आपने पाचा रीसेट करी ना आपनू मगद ने सरकाल पर लावी दीदू छे सोती खराब चीजे आपने सोती सारी एज्यूकेशन आपियू के हेल्थ इस सो इंपोर्टन अला बदाए विश एज करी वह से ने आई होप के बदा हेल्दी छ रहें आपने आ लेक्चेर्ज रोज क्यालू करी ने बदा जे मां पोत पोत आने रिते लर्न खाए रतना कर 25 आगण चालू करी है ए पहला करंग के बे वीक थाई ग्यू शे एटले आगला वक्ते आपने सू करे लो इनो इद्धमज शौट मां रीकैप करी काड़ी है तो आगला वक्ते आपने कड़ी हती एकड़ी हती सम्यक दर्शन साची स्रद्धा कौने के वाई एना उपर हती बद्दा ए घणीवार सब्द सामड़ियो से सम्यक दर्शन अटले सू अने मिठ्यात्व एकले सू आब ए सब्द जैन दर्म मां कॉंस्टेंटली आवे शौट एक दर्शन इटले साची स्रद्धा बौु शौट मां आपणे एपसलुटली पोत दरेक जं प कोत पोते महांका काल मने तो छेट साची स्रद्धा पनर साचीस रद्धा क्यारे टेस्ट मा आवे जारे कोई प्रसंग थाई अने ए वक्ते आपड़े मनमा अने पोताने रिते केवी ता मक्कम रहिये चे एना उपर साचीस रद्धा नक्की थाई साचीस रद्धा मा एक साइन चे एक प्रकार चे लक्सन चे एक देव गुरु और धर्म एक कौने मानवा और कौने नई मानवा ए साचीस रद्धानु एक लक्सन चे जाए कया साचा चे तो कया देव साचा चे एमा आपड़े जोई वित्राक देव साचा बीजा कोई देव आपने पगे लागवा पुजय नथी, बीजा देवो सन्मान योग्य हसे, पाण वितराक देव जेकला पुज्य योग्य हसे जेनो राक छुटी गयो छे, जेने कोई पन, जीव कोई पन आत्मा जोडे राक्स्ती सबंध नथी यह वावितराग देवत साचा देव चाँ, साचा गुरु कोण चाँ, तो साचा गुरु चे निर्गरंध गुरु, ये निर्गरंध सब्द इतले सू, ग्रंथ इतले गांट, शैनी गांट आपड़ा धरम्मा बताड़ी चाँ, जे बॉझ कड़क गांट चे, जे खोली नती स तो एचे राग अने द्वेशनी गाट अने जेने ए गाट खोली अने दिक्सालाई संसार्थी निकली अने वित्राग थवा माटे आगण वधे चे एलोको ने निर्ग्रंथ कहवाई छे अजी वितरागी थया नथी पण ग्रंथ अटले के राग दिवेशनी गांट खोली काड़ी छे अधी बांदीने बैठा नथी एवा मान आत्माओ जे आगल वधीरिया चे तपस चर्या करे चे दिक्सा लईने एलो कोज मारा निर्ग्रंथ गुरू छे एना सिवाई बीजो नती बाकी बद्धा संसार ना स्रावक्ष्रावी काओ चे गुरू कोई नती अटले वितराग देव अने निर्ग्रंथ गुरूने मानवा अने धर्म कयो मानवा तो केवली प्ररूपित धर्म जे जीवो है जे आपण तिर्थं करे पोताना ज्ञ्ञान मा संपूर्ण ज्ञ ज्यान मा जे रस्तो जोयो के जेनाती आत्मा मुक्त थाई सके मोक्स मा जै सके अने जन्म मरण ना फेरा मा ती निकली सके एज धर्म साचो छे एज रस्तो साचो छे ए रस्ता ने मानवा एज धर्म छे तो आ रिते आपणे साचा देव साचा गुरूने साचा धर्म ने ये सम्यक दर्सन नू पहलू लक्सन चे। ये सम्यक दर्सन ना लक्सन चे। ये सम्यक दर्सन चे। ये सम्यक दर्सन चे। ये सम्यक दर्सन चे। ये सम्यक दर्सन चे। अने आना थी आचर जी खहे छे। मैं संसार घटाडवाने बदले वधार्य। आर इते बार मी कड़ी पूरी थाई चे। अने तेर मी कड़ी। हवे जे आगणनी चे। येमा तेर अने चवद ये बेव। भेगी कड़ियो चे। कारण के बन्नेवमा कंटिन्यूएशन चे। सैनू कंटिन्यूएशन चे। कोई पन सुन्दर देखाई चे। त्यार इस्त्री ना उपर नी जवाद थती हो। जो पुरुस उपर नी नती तती स्त्री उपरत थाई चे। अधर्मनों एक मोटो पायो। एक टाइप अफ अधर्म जे बौज मोटो पायो चे ए अब्रह्म चर्या। नौन सलीबसी। ए नौन सलीबसी अने एमा पन पौर्स्त्री गमन पतले बीजी स्त्रीयों उपर नजर राखी। अने एनी इच्छा करवी भोग माटे। ए अधर्मनों एक मोट्टाम मोटो पायो चे। आचार्या जी पस्चाताप मां एक भी भूल बाकी नती राखता। एमना 25 से 25 कडियों मां एक एक भूल बताड़ी चे। माफी मांगवी जोय तो सेना माटे छुपावी न मांगवी। कोई पन चीज छुपावी न मांगवा थी मलती नती। आचार्या नी नजर कोई स्थीय उपर हती नहीं। पॉण इमने स्रावकों समाज ने समझावा माँटे यहां माफी मांगे च़े श्तरियो ना तरफ नजर आपर्सन एट्रेक्शन ना सामें अन्ने इना माटे इमने आप बीजी बे कडियो यहां बनावी अन्ने आपनने समझावी च़े तो ए बेकडियों कई शे आपने पल्ला साम्ड़ी लई है पयोतर नाभिले सुन्दर कठी शणगार सुन्दरी योतना छट तेल थाई जोया अती मुखचंड्र नीरक वावती मुझमन विशेजे रंग लाग्यों अर्पपण गूटो अती ते शूतरूप समुद्रमा धोया छता जातो नती तेनू कहो कारणत में बच्चु के महू आपापती कड़ी वेर्स नम्ब तेर ने चाउद इमा पहला वर्ड समझीलो तो आवेल द्रस्टी मार्गमा मुकी महावीर आपन में मूड थिये मूड धिये मूड धिये अतले मूड सब्दन और चे जड कोई जाडी बुद्धी होए जड बुद्धी होए इने मूड के वाई अने दिये अतले बुद्धी अतले बेव भेगा करो अतले जड बुद्धी एम सब्द थयों एतले मूड धिये अतले जड बुद्धी रधयमा ध्याया मदन ना मदन आतले काम देव जे तमने एक्साइट करे एक्साइट में जे लावे यह देव एतले काम देव इने मदन के वाई अने चाप ने चाप एतले एरोस एवना तीर अटले जे तीरो मारी अने जे तमने एक्साइट करे कया तीरो एक्साइट में ना जे तमने जुई एचे भोग करवा माटे तमने जे क्यार्नी तमने अंदर थी ताला वेली लागे इद्धम हचे एकसाइट एती लो इने चाप केवाए एटले इहां कहेचे के जडतानी बुद्धी वाला रधयमा में काम देवने बैसाड़े चावे एनू आपने एक्स्प्लेनेसन जुए अथले आव वर्ड थाइचे मुक्की महावीर आपने बे पक्सियो एक जाज उपर एक शिप उपर बैठा चे अने शिप पानीमा समुद्रमा वच्चों वच्चे इन हाई सीज त्यां थी उडवा मांडे चे उडवा मांडे चे अने दूर दूर सुदी जाई चे पने दूर दूर एने पानी देखाई चे समुद्रत देखाई चे बिकोज शिप वच्चों वच्चों वच्चे पानी ना समुद्रनी अंदर एक पक्सी उड़ी उड़ी ने थाकी जाई चे अने सिप दो पानीमा पड़ी जाई चे अने बीजू पक्सी थाकता पहला विचार है चे के मारे थाक उतारवा चे अचले तरत अज आम थेम फरवाने बदले ये पाचु फर है चे कारण के इने कस्य किनारों देखा तो न थी अने पाचु ये जहाज जे श्रीपती एज देखाएचे ले पाचु त्यां जावी ने सांती थी बैसी जाईचे थाक उतारवा आवीज आलत आपड़ा आत्मा नीचा आपड़े आ संसार रुपी समुद्रमा उड़ता जईएचे उड़ता जईएचे अहिया सुख लेऊचे ए रिते किनारो सो दियेचे दरेक जगाए सुख नो पण किनारो नती मणतों सुख नो ये टेंपररारी टाइम माटे सुख जीवू भास थाईचे एक जातनो अंदर ती फिलिंग थाई जेका मने सुख मलियू पर अजीतो फिलिंग पूरी नती अल्ला जतू रेचे सुख अठले आपणू थाईचे शू तो पहला बर्डनी जेम पाणी माँ पड़ी जईएचे अठले एक भाव माती बीजो भाव बीजा माती त्रीजो एम चार गती माँ फर्यास करियेचे अने जे पकसी उड़ता उड़ता जोईचे कि आबदू पोताना आत्मामा रिटन थे जाईचे जेम बीजू पकसी जाज उपर आवेचे एवीज रिते साचू सुख मेळवा एतले साचो थाक उतारवा एपाचो पोताना आत्मा पासे जावेचे अने त्यांच पचि एने धिमे धिमे परमनें सुख नी सांती मलवानी चालू आज दाकला प्रमाने आचारिया जी यहां कहे चे के मने बग्मान महावीर ने कहे चे मने आप जेवो भवसागर मा खुब पुन्याना हिसाबे एक सहारो मलेव तो के जेनाती मारो थाक उत्री याद आपे बताडलो अनगार धर्मपन मने मलेव पान मारी मुड बुद्धी अटले जड बुद्धी जे आपने मुड नो अर्थ जोयो एवी जड बुद्धी ना हिसाबे आप जेवा सहारा ने में साइड पर मुकी अने उँ फरतोज रहो संस और मारी जड रताना हिसाबे में आपने मारी अंदर पकड़ी नी राख्या स्थापीत नी करी राख्या अंदर मुकी नी राख्या पकड़ी नी सक्यो अने कामदेव ने ये वल्टना एक्साइटमें प्रलोवबन गुजेरा आज राख्यू में आमा मने मोहनिय कर्मा है साथ आप्यों मोहनिय कर्मा ने दारुना नसानी जोड़े सरखावा मावी छे इंटॉक्सिकेशन दा मोर यू ड्रिंक दा मोर यू वोंट मोहनिय कर्मा यहू छे जेतलों कसायों वदारे करो जेतलों राग द्वेस वदारे करो एटलों तमने वदारे करवानी इच्छा थाए यूटन मारवो बहुज डिफिकल्ट चे अध एटलाज माटे बहुज ओछा माना सो मारी सके छे ने एलोकोंने महापूरूस आपणे कईये छे आनाज रीजन है कारण के बाकी तो अंदर खुशता जाई शे अल आ रीते मोनिय कर्मना इसावे मैं एक्साइटमेंट ने मेला हुआ मां मैं मारू सुद्ध हाट जे सुद्ध रदय जे कॉंस्टन्ट बगड तूझ गयू अने असुब मां जतूझ रईू काम ए सब्दने अपणे लास्ट कडी मां जोएलो एकले इंदरियो थी थतूझ जे हैपिनेस एना माटे जे तमने आसकती जे तमने अपणे एक्साइटमेंट करावे ए जे इंदरियो हती आख अने कान जेना ती जुओ अने जेना ती सांबलो एने काम क्यवाई छे अने जेनाती भोगवो ए नाक, स्मेल थी, टेस्ट, जीप थी अने टश ए त्रणने भोग केवाई छे अटले काम इंद्रियों ने आसकती ए मारा माईंड ने वीक करे छे माईंड नू एक्स्प्रेनेशन माँ आपड़े साम्ब्लियों के मगज चंचल छे चंचल अटले डिस्ट्रेक्टेड छे एक जगाए कोज आड़ो रहतू नती चारे बाजू फर्या करे छे आपड़े दरेक वक्ते साम्ब्लियों असे पर देट इस हाफ त्रूत माईंड ने बे चीज साथेज होई चे अलग अलग बे चीज माइंड मा होईचे एक साथे यન उपियोग नथी थातो पण होईचे खरी एक जेतलू distracted एज एटलू जे concentrated पन होई चे जेतलू एनू चंचल होई चे एटलू स्थिर्ता पन एलामा होई चे अन्ये जेतलू एज वीक होई चे एटलू strong पन होई चे वे आऊ तो केवी रिते बन्ये के बन्ये गुणो एक जवस्तू मा होई तो एनू रिजन्त में जुओ सुख संसार मा सोधवा माटे एनू चंचल ता अस्थिर ता आम तेम बदे फाफा मारतू होई चारे बाजू जोतू होई शे पच्छी एने हम लागे के मने आस्त्री मा कांतो मने आ धन्दा मा सूख मल से आ पैसा मा सूख मल से एने ज्यांबी ए देखाए के मने आमा सूख मल से अटले इनू चंचल मन सू थाई जाई चे एक कॉंसेंट्रेट करतू थाई जाई चे स्थीर थाई जाई चे के अवे मारे आ मेड़वूच चे कोई पन कारणे मारे अने ये मेडवानी पाचर एक कईपन करवाल रेडी थाई जाई छे लड़ाईयों पन थाई चे आविरीते जीदना हिसाबें आपड़ामा पन भाईयों भाईयों ना जगणा पन थाया चे जीदना हिसाबें पार्टनरों मां जगडाते आए, फैमिली मां केटला है फैमिली हो तूटी पड़े आचे, कारण के ए वखत माइंड मक्कम थेगियुँचे के मारे अवया जोएच, भले कई पन थाई, पन हूँ अवया ने छोड़िस नहीं, तो ए सूथ हो यू, ए चंचल अस्थिर तो स्थिर्ता लावी लिदी एक चीज़ों पर, के मारे अवया जोएच, तो ए ओपोजिट थेगियुँ खिनी मगच, जे अस्थिर अतु एना परती स्थिर थेगियुँँ अन्ए जे माइंड वीक अतुँ, ए माइंड स्ट्रॉंग के विद थाई, तो वीक माइंड, एम क सवार ना लिदलो उपवास बपोर ना 81 ना पर पोंची जही है चुछ के आजे तो सांजना मारू ब्लड पैसर उच्छू थाई जसे तो एना करता 81 नू करी काड़ो तो सारू वांदो नती एपण एक तातनू तप अच्छे न ए बोडी नू विक्नेस नती ए माइंड नी विक्नेस अती कोई पन तप मास खमण ती मांदी नीचे आवता आवता चोवियार सुधी नू तप ए तप बोडी नू तप छेज नहीं आखी तप मा 90 परसंट माइंड अच तप करावे जो मगद मक्कम होए तो मानस तप थायक चे आपड़े जो नौ थाय तो ये मगद नी धील चे अटले इने वीक माइंड केवाई चे अन्ने स्ट्रॉंग माइंड क्यारे करा चे जारे आपनने कई घंतू मल्यू है त्यारे आपड़े इने लेवा माटे आपड़े जे महिनत करिए ए समझो के तमें आखा दिवस फरी ने भारती शॉपिंग करी ने बार कसे समा बदाने मली ने आवया होई है ने सांजना थाक्या होई है त्यारे आपड़े वीक माइंड यूज करिए चे चलने आजे प्रतिकमन रह करूँ छो के आजे रहवा देना वेख थाक्या चे इद्ध मच एम करीने पोते बैसे चे टीवी नी सामें टीवी जोई है सांजना पची एम नक्की था एच फ्रेंडों जोड़के चलो कॉफी माटे लाउंज मा जही है त्यारे मगत सूत हाई जाए चे पाच्यू एच सरी वीक सरीर माईंड यहने स्ट्रॉंग बनावी दे चलो जही है तो प्रतिकमन वक्ते क्या गईलू है एवक्ते वीक थाई गईलू अन्य भार जवानों वार आउतारे स्ट्रॉंग थेई उपाच्यू एज मगत जे वीक अतू यह पाथ क्यों थेई अटले मगत जुमाटे आ बहुच इंपोर्टन्चे के बन्यव क्यारेक्टरिस्टिक्स चे स्ट्रॉंग अने वीक, डिस्ट्रेक्टेड अतले अस्थीर अने स्थीर ता आपणे खाली सवाले चे आपणी बुद्धी ती आपणे जे सीखे चे ना थी के कयो क्या वापरूं क्या स्टॉंग राखवने क्या वीक करी काड़ूं मगजिने बन्यवनी जरूर राच्चे संसार मा वीक राखषो तो कर्म बंद ओच आतासे धरम मा स्टॉंग राखषो तो कर्म नी निर्जरा वाधारे थासे भन्येवनी जरूर छे, कर्म बंध औचा करवानी, अने बांदेला कर्म निर्जरा कर्वी, बन्येवनी जरूर छे लिए भन्येवना माटे वीक अने स्टरॉंग भन्येव प्रकार ना मारं हुत जरूर रच छे। एटले आरीते मगजने समझ जो एटले यहां आचेरे जी कहे छे के आवू मारू मगज जियां वीक नतू थावा जेऊ त्यां वीक थाई गियू धर्ममा अने गांडू बनी गयू अने आपे जे मने बताड़ेला साधूनो मार्ग जेनाव पर हूँ चालतो तो अने ये मारो कायम नो थाक उतारी देत पेला पक्सी नी जेम एउँ भुली गयो आपने तो किदू शे बगवान ने कहे छे के तमे तो किदू शे आपना सासन मा स्रावकों ने पन किदू शे के पर स्त्री ने मात बहें तरीके गणवा तो अवकों ने जो आकी दूए तो हूँ तो साधू वेश मा पन मारा काम वेश मारी भोग ना इसाबे मारी इच्छावना इसाबे स्त्री ने जोताच उँँ धर्म बुली गयो अने बद्या विचारों मा पड़ी गयो इनी जोडे भोग करवामा भगवाने स्रमन सूत्र मा पांचमा आरा मा स्रमन सूत्र जे बनाव्या छे स्रमन सूत्र अटले जे प्रतिकमन करे छे एमा साधू माटे ना जे मापना स्रावक ना व्रतों माटे ना जे बोलवामा आवे चे बार व्रत नू मां वरित्ते साधु मांटे स्रमन सुत्र बुलवा महा आवे चे एलोको पोता ना प्रतीकमणामा रोज बोलता वे हैं आहे ही एह मां भगवाणेखास मुक्यू चे त्रणप पॉइंट के सैना माते तमें दिक्सा लिधी चे ए रोज तमें बोलो तो तमें यह मा स्थीर रहे सो कड़क रहे सो एना माटे त्रण पॉइंट किदाज एक पहलो के वो के हुँ स्रमन चुँ एम क्या हो नूं किदू श्रम अठले महिनत करवी एने श्रमन केवाई के कौन करेच महिनत ये मानस ने स्रमन केवाई कया प्रकार नी महेनत रस्ता मां पत्थर तोडवानी नहीं धंदा मां पैसा कमाव मांटे बार कल्लाक ओपीश मां बैस्वी ए महेनत नहीं आत्माने आगण लहीं जवानी महेनत अने धरम मां महेनत क्यावाई छो एना माठे जे भी कस्त अटले जे भी पेन लेवू पडे जे भी स्रम अटले जे भी कोईपन हालत्मा पोते 1700 रह्यू पडे एने एकसेप्ट करे और आत्माने शरीर ने छूटो पाड़ी बाड़ी ने आत्माने आगल लई जाए। ए महिनत करनार ने स्रमन कहवाई छे। तो पहलो पॉइंट भगवान कहे छे के तू याद राख के तू स्रमन छे। सेना माटे दिक्साते लीदी छे। बीजो पॉइंट खे छे के तू संयम ही छे। कई रिते ते संयम लिदो छे। तो नव कोटी ती संयम लिदो छे। मन वचन अने काया थी। को कोई काम खराब करीश नहीं, पाप कारी काम करीश नहीं, करावीश नहीं, अने कोई करतू असे तो एनू अनुमोधन एनू भावा नहीं करू। ए रिते त्राण गोणिया त्राण एम नौ प्रकारे ते संयम लिदो छे। अटले ए याद रागजे। के ते स्राम आत्मा माटे करवा लिदो छे। अने संसार ती एना पापती दूर थवा ते संयम लिदो छे। ए बीजो पोईंट। अने त्रीजो पोईंट कीदो छे। के ते विर्ती पाली छे। अटले सर्व विर्ती लिदी छे। साधूना पांच महावरत ते लिदा छे। पांच महावरत अने रातरी भोजन बंध ए साधूनू मेन व्रतो छे। अने अडार पापस ठानक ती अलग था ये लो छे तू। अटले तू अवे विर्ती मावी गयो छे। ए याद राग छे। तारों महावरत तूटे नहीं ए याद राग छे। आपने सावकना बार वरत लिए अने एमा अतीचारों लगारता होईये छे कायम थोड़ा ये लोको भगवाण अपने महारा साहिब मासती जी एक भी वरत तोड़ता ना होईये तो भी भुल चुक ना माफ माटे येमने वरसमा पाँच उपास करवाना आवे छे। आ प्राइश चेत रूपे के कईपन अजानता थी तूटी ग्यू होईये पोते बले ध्यानती एक तोबी पाँच उपास्त अमारे करवाना एना प्राइश चेत रूपे एट्टलू बदू एलो कोई कड़क रहूँ पड़े छे। तो आ प्रमाणे पाँच महावरत्ते लिदेला चे तू संबाळ चे। तू स्रमन चे, संयमी चे औने वीर्तिवान चे। ये त्रण पोईं प्रबूत्यमे जे सिखवाडेला हूं भुली गयो। अने मुँँ एक्साइटमेन ना एरोज मारा हाट मा वाक्ता आज गया, वाक्ता आज गया, येमा काना पाडता आज गया। जारे भी बुद्धी मा जडता आवी जाईचे। येनू रिजन छे, महोनी ये कर्म नो उद अने अडार पाप स्थानक नी इच्छा, ये बे कारण थी बुद्धी मा जडता आवी जाईचे। ये जडता ना हिसाबे ये नेगेटिव विचार करता जाईचे। ये मुडता ये जडता ना प्रकारों होईचे। आपड़ा आगम मा बताड़े आशे। अवे आना उपर मैनत करवा जेवी नथी, के धर्म ने अधर्म करात करी कार से। तो ये मा पन बताड़िय। ये मुडता जडता वाड़ों जीव ने तमे छोड़ी दे जो अमना इनो उदे ये वो छे। तो येवा जीव कोनेक येवाई। तो खुबच रेसलेस होई, अवकत उबो बैटो आडो अवलो थायाच करतो होई, डिस्ट्रेक्टेड होई, माइन थी, अंदर ती असांतज रहतो होई, पोते खुबच आलसू होई, अने वल्ली वातों माज इने इंट्रेस रहो होई, बहरों थेई गयो होई, कई रीते बहरों, रियल बहरों नहीं, तो तो मुके ने, पोतेज साचो, पोतेज होँशिया, आवा प्रकार ना जेना लक्षण होई, ए जीव, कोई आडो धर्म पामे ने, ए आपड़ा आगम्मा बताडियू शे, अने जो ए पामेलो होई, तो आवा प्रकार ना लक्षणों ती धिमे धिमे ए धर्म खोतो जाए बिजो एक मुख्य कारण, जड़तानू शे, ए अहंकार, अभीमान, अभीमान थी मानस ने, साचो रस्तो देखातो नथी, एमा एक, जैन रामायन मा एक दाकलो आरे शे, मा भारत ना युद्ध मा, छेल्ले युद्ध पटिव, अले स्री कृष्ण अने अर्जुन, स्री कृष्ण बद्दाने खबर असे, वासु देव, अर्जुनना सार्थी अता, अर्जुननो रध चलावता अता, अर्जुन जे मा भारत पांडव माटे जीतवा माटे नो, एक मेन कारेक्टर, मेन व्यक्ति हता, तो युद्ध पत्या पची बन्ने रणस मा उभाता, त्यारे स्री कृष्ण अर्जुनने किदू, के तू रध माती उतर, पची अर्जुन मा भी गयलो, अर्जुन मा भी गयलो, तमे पहला उतरो, पची युँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ स्तोय श्रीकरस्टन छोड़ियो नहीं अर्जुने की दू के मुंता ने कवों चुके तु उतर अर्जुने छिले मान आपी आँने उतरया पची श्रीकरस्टन उतरयो आँने श्रीकरस्टन छिल्लोपग उतरयो त्या karışा सो रत आको भसम थहे गो बली गयो तोटल रथ उपर लड़ाई करेली एपची पापनू स्थान थेग्यो श्री कृष्ण न पुन्य न प्रताब जीवो निकली ग्यो एव रथ बली न भस्म थेग्यो अर्जुन जोई अने एद्धा मज पोत्यानू एरोगंस निचे लावी दिदू अने स्री कृष्ण न पगे पड़ेओ के तमें मने बचावी लिदो आजे सार्थी पहला उत्रया होत तो महारती नू सूथात तो रथ उपर पोते बड़ी जात जारे भी जीव मुड पोते जड़ राखे छे त्यारे ए समझवाल न थी ओतो पोताना अहंकार्ती पोताना पुरुसार्थने मेन माने छे अने भगवाननी कृपा पोताना सारा कर्मों नो उदैने ए साइड़ पर मुकी दे छे अने हूँच बदू करूँचू एवू मगजमा आवी जाई छे आच्यारे जी आज रिते कहे छे क्या बगवान तमे मने संयम नो रत आपेलो जेना उपर मारो रत साचा धर्मना रस्ताव पर चालतो तो पण मैं मारी बुद्धी थी ए रत ने डिरेक्षन बदली काड़ी अने पची जे डिरेक्षन मा चालेओ एजर डिरेक्षन ने साचो मानवा मांडेओ मारी नजर अवे माने गमता डिरेक्शन पर गई तमारा बताड़ेला डिरेक्शन ती उल्टी अने ए रिते मैं मारी जातने महारती बनावी दीदो आप जेवा जे सार्थी अता जे मारा रतने धर्मनी तरफ लई जता था येने बदले में महारती बनी अरोगंस ठी मारी रतने बदली कारी आर एते हैं किदू? पच्छी नी बेकडी मा आवेशे जे मां कहये चे नेत्रबानों नेपयोदर नाभी ने सुन्दर कटी सनगार सुन्दरीयों तणा छटकेल थाई जोया आती यहां नेत्रबानों नेत्रबानों आख आईस बान आतले एरोस जे आख ती एरोस जे आख ती नजर जे जाए इने एक जाने के कोई यह बान छोड़ी हो एरी जोड़े कंपेर करवा मा आवेशे तो नजर जाए छे नजर जे चीज उपर जाए छे ए चीज लेवानों मन थही जाए छे तमे आख बंद करसो तो धिमे-धिमे चीज लेवानी अची थे पन जो आख खुली उसे तो कईक ने-कईक तमने डिस्ट्रेक कर से तो ए बाणों जे आगती छोडेला छे ए बाणों क्या वागे छे तो सामे जे चीच चे एने नती वागता पाण ए यूटन मारी ने तमारा मनने जवागे छे तमारा रधय ने जवागे छे अने सवती पहला मन मा जाई छे एतले मनने क्या जोडी नाखे छे खराब प्रवरुत्तियों मा जोडी नाखे छे पोता ना छोडेला बाणों पोता ने जवागे छे आहू तो कोई पन लडाई मा थतू नती सामे वाळे ने वागवा जूईये पन जारे अधर्मना रस्ते जावे तारे पोता नाज मान पोता ने जवागे छे इतली मुर्खता आपणामा होई छे क्या आपणे ये समझी नती सकता अटले हिया कहे छे आचारे जी नेत्र बाणों थी अटले आखती मारेला बाणों पयोधर नाभी ने सुन्दर कटी पयोधर नाभी अन्ने सुन्दर कटी अन्ने सन्गार आप बदाच स्तिरियोंना देखावो एना अंगोना एक्स्प्लीएशन छे आपणा सास्त्त्र मां एपन बताडिवँ छे इतलु जिनवत इतलु माइनियूटली बताड़ेंचे के क्या नजर राखवी ने क्या न राखवी, क्या सुदीनू बताड़ेंचे, इद्दम उपर छल्लो धरम नथी, स्तिरियों ना कया जूँ, क्या न जूँ, ये बद्दू ज बताड़ेंचे आपड़े अपासरे जता ओई है, तो अपासरे माँ विनेवाला कपड़ा पहरी ने जवानू केम बताड़ेंचे, कारण के साधू, महारा साहिबने महासती जियो, ये लोकों अटली कड़क पचकान लिधा चे, ब्रह्म चर्यना, अव ब्रह्मन न करूँ, अने तमे जो, कोई पन निमित बनो, तमे एवा कपड़ा पहरी ने जाओ, तो एनो दोस कोने लाग से, आपन ने, अने महारा साहिब महासती जी, पोताना धर्म माती नीचे पड़ से, एनो भयंकर निकाचित कर्म आपन ने लाग से, इतला माटे खास बताड़े लूशे, के कोई पन रिते, ला बर कपड़ा पहरी ने जवानू केम बताड़े उचा, अना कारण है, पचीत हमें जुओ, तो जारे कोई भनवा बेंग जता होएचे महारा साहिब पास है, कोई दाड़ो आपना महारा साहिब एम नती करता, क्या आपास नमा जी बीजो अंदर रूम चे के चलो इन आवी न भनावे चे, कोई दाड़ो कोई पन रूम मा महारा साहिब के मास ती जी ओपोजिट सेक्स वाड़ा मानस ने लई ने बैस्ता न थी, एनू कारण सू छे, एनू कारण चे के कोई पन जातनों एक्साइटमेंट थाई ने, तो आप बद्दू ज एक्जेटली कोड ओव आपणा आचारं सुत्रमा बताड़े लगशे, पहलू आगम्मा, तो ए रिते, यहां बताड़े चे के पयोधर नावी ने सुन्दर कटी, लेडीज नावी अतले वचलो पाक, जे नावी होई चे ते, एनी उपर ना अंगो ने जोई, एनू डिस्क्रिप्शनी यहां अचा ही जाए, अन्य मंगांडो थे जाऊंचुू अगल जी कहे चे जे चोदमी कडी नी पहली लाइं, तो एमा कहे चे, मरुगनैनी समनारीतना, मुक चंद्रनी रखवा अवती, प्रुग नायने अतले हरण, dear, अन्य प्रुग नायने अतले हरण नी आखो, हरण नी आखो is one of the most beautiful आखो के वाई चे अटले नारी ने सुके चे कि कई नारी कि जेनी आखो एद्धमज हरण जेवी चे, हरण नी आखो जेवी जेना थी, एक कोईपन काम देवने, कोईपन व्यक्ती ने, एना वर्समा लईले चे, एवी आखो वाली स्त्री, जेनू मुख चंद्र जेवु सितल चे, जेमा आपनने एद्धम जेन फील थाए, एद्धम ध्यान, एद्धम सांतिय नू भव थाए, एवी एनू मुख होईचे, एने ओल्वेस चंद्र जोडे कंपेर थाएचे, कारण के, तमे रात ना चंद्र ने मून ने पंदर मिनिट एक सको जोई सको, सवार ना सूर्य ने पंदर सेकंड एद्धम जोई सको, एटले चंद्र इस ओल्वेस सिंबोलिजिंग, एद्धम सांत, एद्धम जैन फीलिंग वालू, एटले या स्त्री ना मुख ने चंद्र जोडे सरकावे चे, और एनी आख मुरुग जोडे सरकावे चे, तो एवी कई स्त्री चे, कि जेनी आख तमें यहां धाखलों मल्लीनात भगवाननों बदाए खबर असे, आगला भव मा मलीनात भगवान साथ मुत्रों एक साथे दिकसा लिदी होईचे, सादू बनिया होईचे यहमा एक मल्लीनाद भगवान होई छे साथे नक्की करियू के साथे एककत जेवु पून्या बांदी है तो बद्दा एककत साथे जा एटलो एक बिजा उपर राग होई छे साथे एक तप करेशे एमा मल्लीनाद भगवान जीव विचार जेके लाव हूँ एक दिवस वदारे तप करू तो हूँ आगल वदी जाओ यह वी माया करेशे ए माया करी अने त्या निकाचित कर्म बांदियू इतला माटे नेक्स्ट भव मां मल्ली कूबरी बन्या लेडी बन पेल्लू एक इद्धमच पेल्लू आपड़ आव चोवीसी मां खुबज एक आश्चर यह चे पछी एलोको साते हो जना त्याथी पोते दिक्सा लिदेली एती त्याथी कालधर्म पामी मोक्समा अरे मिच्छा में जुक्रम देवलोक मां गया त्याथी देवलोक नो भव प कुम्वरी बनी अले बाकी जे च्छ साधू हो ता एलोको एक कोई पन कपट करियू नतू अटले एक पुरूस तरीके पड़ने जो अगें स्त्रीयों ना लक्सन मां कपट बताड़ियुचे दरम मां के आजे थोडू कपट करे माया करे ए स्त्रीयों मां वधारे होई चे पुस्तारों मित्रों साधू हो छो मोटा मोटा राजाओ बने चे चाहे जने सामड़ियुके मल्ली कुवरी खुबत सुन्दर चे अटले चने इमनी जोडे प्रणवानू मन्त आई चे औने बद्धाज आवे चे कातो मारी जोडे लगना कराओ औने कातो यूद्ध करो अट अटे बदाने चैच मित्रों ने प्रतिभोत करवा, सिखवाडवा माठे एक महेल मा पोतानी मुर्ती बनावे चे एक, पोता ना ज हाईट बॉडि ने रूप जेवी, सुन्दर मुर्ती औने एमा उपर ढाकणूक बना आवे चे के मुर्ती अंदर ती होलो हो और खाली होई रोज एक एक कोड़ियों खावानू एमा नाकती जाई छे खावानू केवी चीच छे बदाने खबर छे जेटली वासी था एटली वास मारवानू चालू था एटले आख्यी मूर्ती भराई जाईचने एद्दम दुर्गंद आववा मांदेचे पन ठाकणू बन करतार दुर्गंद जती रेश छे राजकुमारो राजाओ आवेचे जुदा जुदा एंट्रेंस थी एकान के महें लेवो चे के एमाँ छे एंट्रेंस बनावेला होईच छे आवेचे एने मूर्ती ने जोएचे अने एद्दमच चकीत थाई जाई एद्दमच एकसाइट थाई जाईचे के जो जेनी मूर्ती आवी ब्यूटिफुल चे तो ए पोते केवी हसे त्याँज मूर्ती माती ढाकणू खोलाई जाई जाई चे अने धिमे धिमे दुर्गंद आवा मांडे चे ने छए जने नाक पोताना बंद करी काड़े क्याँज मल्ली कुम्री पोते आवे चे ने किदू के आज दुर्गंद वाली जे मुर्ती चे एज हुँँछू मारी अंदर तमने जे चीज उपर आकरसन चे एज चीज नी अंदर मल मुत्र मेल अने स्मेल जे खराप स्मेल चे मास लोई एना सिवाई कई चीज नथी एक्के चीज छे नई अने एक्के चीज रहवानी नती अने तमने आकरसन एज चीज उपर छे आम करी छे ने प्रतिभोत करावे छे अने पाचा दिक्सा तरक लई जाई छे अने पोते तो तिर्थंकर बने चे आरी ते जे लोको स्त्रियों ना महोमा पड़े छे बीजा हो केस आपड़े जुए तो रामायन मा रावन जी अने सिता जी नो अक्कु रामायन सरजा यू बन्यूसे ना उपर स्त्री ना मो ना इसा बे तो ए युद्ध पन एना जी सा बे थयू या खाली हिस्तोरिकल नोट माटे कउँचू के आम रावन ने सिता ना इसा बे युद्ध थयू पन आम आगलना भव मा एक बीजा प्रुथवी उपर रावन बन्यूसे तिर्थंकर एमनो आत्मासू बन्यूसे तिर्थंकर अलने एमना जी पहला घंदर कोण बन्यूसे तो सीता जी नो आत्मा अगली जानवा माटे सीता जी नो आत्मा रावन तिर्थंकर ना पहला घंदर बन्यूसे तो जे चीज माटे जे ओपोजित माटे रामायन रस आयो जेएक बिजा ऊपर राको थहता अने ग devoteन्यूसे युद्ध बन्यूसे अ खेल कोण आजे मालों दूसमंजने कौन दोस्त चे येवू रहतू जनती अटले आ कडियों मा आचार्य जी कहे चे के मारू मन असुब विचारोती भरेलू अतु अने तेमनी नजर स्थ्रीना सरीर उपर अती अने एना मूख अने सनगार उपर अती जे मल्ली कुम्वरी उपर अती छो राजावनी मुझे मन विशेए जे रंग लागयों अलप पन गूड़ो अती अटले मारा मन मा जे विशयों इंद्रियों नू जे मने भोग नो जे रंग लागयों हतो एर रंग केवो हतो अलप जतो बौन अतो पण के वो हतो एद्धमत स्ट्रॉंग हतो गुडो अतले स्ट्रॉंग हतो जैन धर्मनी कर्मनी थियरी मां कर्मना बे रिते प्रकार बत्यागा एक कर्म केटला आवेश औने एक कर्म केटला तमे तीवर केटला स्ट्रॉंग भांदो शो एक बे जुदू शा कर्म आउता होए, ए समय समय आवेंच आपड़ीदsesи, पूरे प्रवरूतियों करता होई है। पड़ीदत निकर्म ता भी जाए इंध। पड़ीद गंड़ी तुल मेरोन कों, भी हैंला भी कोंड़ीदों हैं है प्रकार बताड़े हैं तो यहां कि दूझे के मारे कर्म बंद ओचो थे अलप हतो पड़ेटलों थयों यह के वह थयों जे ध्रव्यती मले चे ए उदै प्रमाने मले चे ए समझो। अने जे भाव तमे रडो चो ए तमे नेक्स्ट कर्म बंद बांदो चो। मलेलू ए जुनू कर्म नो उदै अने आगण बंदातु ए अम्मणाना कर्मना भाव। तमारा पोताना भाव। जे उदै चे ए हात मा न थी ए भुली जजो ए थाई गियो चे पास्ट मा अने एनू आजे उदै चे उँँ बांदू वधारे इमा भाव के नहीं ए तमारा हात मा आजे चे तमे तमारू भावी बनावी सक्सो। हुँ केटला भाव बांदी नहीं मा अचले एमा कोई तमने अठकावी नहीं सके जो तमे इद्धमज ए कर्मती अलग थासो तो तमने अंदर कोई लेवानू ट्राय करसे तो भी जो तमे समझे आसो तमे एमा पढ़सो नहीं। आर इते आगला कर्म भांदू के नहीं ए तमारा भाव उपर चे एकले हिया किदो के में कर्म उचा भांदेला पन बहुँ गुडो भांदेला खुबज कड़क भांदेला अने पची कहे चे के सुरूत रूप समुद्रमा धोया चता जातो नती। यहां सुरूत अतले सु? सुरूत अतले अक्सरनो ग्णान जे ग्णान मगजमा जाय यहने सुरूत केवाई अने मगजमा जे ग्णान जतू होई ने जे टकीरे यह मती ग्णान केवाई आ ग्णानना प्रकार होशा अतले जी भी तमने कोई यह सिखवाडी होई बोली ने आगमों वाची ने, ग्ण्यान आपी ने, ये बद दू सुरूत ग्ण्यान मा गणाईचे, अटले अक्सर ग्ण्यान मा गणाईचे, तो यहां किदू, कि ये बगवान तमारी वानी सामडी में, सुरूत ग्ण्यान लिदू, तमारा आगमों वाच्या, मारा गुरू पास्ती ह प्रकार नू ग्णान अतु तो एने सर्खामनी थाएचे समुद्र जोड़े ग्णान ओल्वेस इस कंपेड विद समुद्र सी वाई समुद्र जेक इवी चीच जेना बे किनारा देखाता नती अने एटलू उंडू होएचे के जे कोई उपर ती आगती जोई नती सकतू ग्ण ग्णान नू पन एवुचे कोई दाडो ग्णान अटकतू नती सामेनो किनारो देखासे जेतलू भणो एटलू उच्छू ग्णान चे अने एज एटलू भढेलू छे एनू डीप थिंकिंग जेतलू करो फिलोसोफिकली ए उच्छू छे दरेक सब्दमा तमने हजारो आक्सो एटला कल्ला को पास तही जासे तो यहां सूत रूप समुद्र मा अटले जे ग्णान समुद्र रूप हतू जे आपे मने सिखवाडेलू देशना आपेली ए ग्णान जोडे पन मारी नानकडी भूल जे खाली नानकडी रतनो राखवानी भूल ये भूलने उच्लीन करवानी ट्राय करूछू तो भी थतू नती अबे विचार करो भूल अती नानी पन एमने ए नानी भूल एटला गुड एटलू सॉलिड रिते बांदी थी कि अटला वरसों नू ग्णान एने छोड़ावी नहीं सकी अटले जे भी भूलने सॉलिड रिते बांदो करोडो वर तानू तप ये बद्दू निस्वड थाएशा या ए ग्न्यान मने चोखा पाणी तरफ लई जवाने बदले ये भूल मने कादव तरफ लई गई अने एनाज माटे भगवान ने प्रातना करे चे छिल्ली कडी मां ते नू कहो कारण तमें बचू कहम हूँ आ पाप थी कि ए बगवान ये महाविर स्वामी तमें मन कहो कि एकदम थोड़ो दोस में करे लो अलप हतो और ग्न्यानों दरियों आपे मने आपे लो और ये ग्न्यानों दरियों मारा भूलने मारा भूलने क्लीन न करी सकी तो तमें मने कहो कारण के हूँ सू कहूँ के सेना इसा बे आउँ आपने पन तम्हें जुओ आपना भावनी वात करिये सवार ना तैयार थेईने समाइक करू एनी पहला कोई फोन आवी गयो है एte पहला सामड़ेला समाचार वह क्या पच्छ अच्छ요 निवचत में पाझने समाचार थे थ्पा तम्हें समय कररें पहला कोई समाचार न थिस सामड़्या समाइक कर्या पची तम्हें भार निकड़ो छो तो केटलो टाइम तमारो समाइक जेवो ज तमारो समाइक मा निकड़या पची रहे छे केटलो टाइम तम्हें टकावी सको छो तो हाडली कायानके पची तरत ज आपने डेली एक्टिवीटी मा जता रहे हैं एक चीज समझ्यों समाइक एधर्म न थी समाइक एधर्म कर्वानी प्रेक्टिस छे एक चीज मगज्य समाइक एक करीकाडियू एकले मारो दीवस नो धर्म पटी गयो एस तद्दन खोटी वाच् सिंपल छे समता भाव मा राखू मन्य एनी प्रेक्टिस छे उड़तालीस मिनेट मी पान एस समता भाव एक प्रेक्टिस थी हूं दिवस दर्मियान राखू एधर्म छे अटले धर्मने खोटो नहीं समस्ता आपणो धर्म एक नानो कड़ो मैनो और एक कल्ला काडी नेमा धर करवानू फिल एक करवानू चे के एद आखला थी वू बाकी ना त्रेविस कल्ला एमा केटलो समाई रहू एने धर्म की दो छे समाई की जस्त प्रेक्टिस अटले ए रिते खास अलग समझो धर्म जैन धर्म इस वे ओफ लाइफ अने एमा जेतलो समता भाव राखू एधर् अहिया इतले आचे अरे जी कहे छे के ए प्रभू मने तमे बताड़ो के हूँ आवी मारी भूलने केवी रिते सुधाव खराब भावो थी केटलाए महा आतमाओ नरक मा गया छे घम्मे देटली दिक्सा लिधी होई पोते साधू पणू पालियो पप भावो खराब करया भावो उल्टी लाइन मा करया धर्म मा राख्या ने अने निकाचीत कर्म एटले के जे भोगवा योग्य कर्म बांदी दी तो एवा आतमाओ माटे आ अवसर पणी काड़ अमना जे छो आराओ चाले शे एमा एक ग्रंथ दिगंबरी ग्रंथ शिद्ध पाहूडिया नामनो ग्रंथ एमा बताड़ियो शे पंचावन हजार आचारियो जे आ अवसर पणी काड़ मा थाई या अने थसे हैसी लाख साधू साध्वियो अने स्रावको दस करोड स्रावको अटला धरम नी दिक्सा लिधी व्रतो लिधा तो भी ए नरकमा जवाना जो विचार करों धरव्यती धरम पाढ़वो ए हाफ ट्रूथ चे भावती पाढ़वो ए फूल ट्रूथ द्रव्यती अव भवी जिवो पन पाढ़ेषे वावती खाली मुक्सगामी जिवो पाढ़ेषे अचले आपने दरेक कार्यामा भाव रेडवानों चे कोईपन धरमनु कार्यामा भले नानुँ धर्मनु कार्या करियू भाव मोटो जोवो जोई है तो आ रिते आचयारे जी विने भावे याँ प्रभु ने पोता नी भूल पुछे चे औने कहे चे के हूँ सू करू के मारू आ खोटो दोस धोवाई जाए तो आ रिते आचयारे आचयारे मां एमनु एक्स्प्लेनेशन्स त्रीयो तरफ नुशे अवे बाकी नी कड़ी नंबर पंदर मी नेक्स्टाइम कर्शू कोईने कोई क्वेस्चन चे आमा नेतर नेक्स्टाइम पच्छी नी कड़ी लेशू अमित्नमा तुके साधूने पांच उप्वास नुँ प्राइस नुँ प्राइस चे तरूपे यहां कोई काया नाम चे नाथी पड़े लेवाच पड़े चे अन्य हूं मानु चू ते प्रमाने साथे साथ करवा पड़े चे सम्वत्सरी नुप ठर्फफना तूमं सधु चू अप्राइस नुपास यह भाण्याऑन कोई पन anticapasrasra संवत्सरीना दीव से खावानू जाय नहीं, यह फिक्स हे मान्दगी महां साधुसाधू होय और दावादारू यह लिवु पड़े यह वाद जुदी हे बागी संवत्सरीन उप्वास यह फरजी हाटच्छ यहां तो वे नेक्स टाइम आपड़ा आगल कड़ी वदार्स हुआ है जैजी नेंद्रा एक मिन्ट सर्जी हाँ जैज नेंद्रा जो आपने कहा अभी के इतने सादू बगवन्तों को फिफ्ट्ट लाग्स राइट पच्पन हजा आचारियो और हैसी लाग सादू सादू साद्वी नहीं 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 यह काड़ चक्रम है अपना अर्द चावले अपना क्या बोलते हैं अवसर पणिकाल में हाँ तो भही हो गया ना अच्छा टोटल राइट आल रूसव डे भगवान से मान के ओल्ड़ वे तेल पांच में आरेकर हैंड सुदी अच्छा पर उन्होंने जो भी द्रव्वे से धर्मक किया उन्होंने द्रव्वे से तो उसका पुर्णे नहीं बंधा उनका मिलेगा ना अभी गोसालज्जे की स्टोरी आपको मालूम है ना अभी बार में देवलोक में फिर दो दो बार अधर एक नरक में जाने वाले आईसा ही सब यही सादू साद्वी जब इंका आयुशका बंध बंध वा तब उनका भाव बहुत खराब होगा तो नरक का आयुशका बंध वा फिर उन्होंने जो दिक्सा ले और तब किया सहियं पाला उसका उनको पुन्यम मिलेगा अच्छा अच्छा ओके और यह सारे जी भवी अभवी नहीं वो उसका कोई उसमें डिस्क्रिप्शन नहीं भवी भवी बहुत यह तो जो सादू की दिक्सा ली स्रावक है वरत पाले उनमें उनकी जो गनतरी है उनकी काउंटिंग उसमें से इतने सब नरक में जाने वाले ह अच्छा, और आपने और कहा था कि जो द्रव्य से धर्मा करता है, जैसे द्रव्य से समाइक ली आपने, और भाव से समाइक ली, तो लक्षन इसके क्या है दोनों के, द्रव्य से तो आपने काम करना, I mean वो करना इसले करके, रगदी, you are just sitting, and probably you are reading something, and you just finished it for the sake of finished, but how would you call it as a भाव समाइक with लक्षन? वो ही मगज में त्थीर रहता है, तो वो लक्षन हुआ कि मैं सम्भाव में अभी भी राई नहीं हूँ, वो ही में तो वो ही तो देखना है ना, कि सम्भाव में रहना है, not always, सम्भाव में रहना है, तो कोई भी कार्य धीरे से भी हो सकता है, मैं सब रखू, बहुत जन तो सब अपने जो सामाइक के जो उपकरना है, वो भी वहाँ ही राख के जली जली उट जाते है, क्योंके मेरा फोन बजाया है कि मैं जली मैसेग के जली मैसेग देख लूँ, के बार जने का मैसेज आया की नहीं, वो भी बहुत जन होते हैं. Hmm, that is true. But most of the time, I mean the equalinity that you want to retain, But that's the practice.. But that's the practice we are looking, no? That's the practice we have to think, कि मुझे जो भी होना है वो होगा पांच मिट के बाद होगा पहले सांती से उठो फिर इद्धम माइन को इद्धम पीसफुली सब देखना है के नहीं चारो और देखो और फिर काम चालू करू जो रहते हम लोग करते उसमें क्या है we have made a samai like like one of the chapter of day के चलो एक samai कर लेने का है we have come up to that level and we have not made that chapter as a example for rest of the 23 hours yeah that's true and that is what we have to change now we cannot take samai as a lecture as a chapter we have to take samai as a example किसी परिवार में नवजास शीशु पैदा होता है और अगर आज क्या हम जो स्वाध्याय सुने उस हिसाब से यदी बेटा या बेटी होती है मतलब उसके करम किस हिसाब से थे कि वो पैदा हुई जब ही उसने जब ही उनका आईशा का बंद हुआ वो ताइम वो देखके वहां कैसा था वो प्रमान आईशा का बंद होता है और वो आईशा का बंद होता है और आईशा का बंद होता है और आईशा का बंद होता है और माया करने का सोचा तब ही उनका आयूशय का बंद हुआ तो वो आयूशय का बंद तब ही हुआ तो क्या हुआ तब ही उनका स्त्री योद बंद गया स्त्री योनी बंद गया अगर उनका आयूशय वो टाइम बंद नहीं होता तो थियोरी में उनका स्थ्रियोनी नहीं होती है बहुत शालग बहुत है यह हरे एक के आयुश्य के बंद समय उसका भाव क्या होता है उस परमाने होता है स्थ्री में माया ज्यादा होती है नहीं ऐसा दिखाया है कि i stream में माया ज्यादा होती है पर अमी जी अगर महाबारत का देखें तो दुरोपती के कारण रामाय सीता के कारण और हमारे भी अगर बलीनाद भगवान सी के रूप में उपर हैं तो इसका क्या हम नहीं वह उनके वह अगले भाव में सबकी स्टोरी अगले बहों ने उन्होंने क्या-क्या माया किया था उसके युसाथ जए बहों में सीता क्यों बनी द्रोपदी क्यों बनी वह आगम में स्टूरी है स्ट्री का होना मतलब एक कर्स है जैसे कर्म की द्रस्ती से अपने 84 लाग जीवा योनी चार गती दिखाई है उसमें स्ट्री वेद और पुरुस वेद नपुन्सक वेद सब दिखाया है और अपने अपने कर्म के अनुसार वो लोग बनते हैं जैसे के स्ट्री वेद क्या है तो आप सम्यक दर्सन सम्यक दर्सन इतना बड़ी चीज़ है के सम्यक दर्सन की हाजरी में आपका आयुश्य का बंद हुआ ये जरा हायर लेबल की बात है सम्यक दर्सन की हाजरी में अगर आपका आयुश्य का बंद हुआ तो वहाँ आपका एक चीद विच्छे दो जाता है स्त्रीवेद उसके बाद कभी भी आपको स्त्रीवेद में आना नहीं पड़ेगा इतनी सम्यक दर्सन की महत्ता है इतना स्ट्रेंथ है और पंदर भव में आप अवश्य मोक्स में जाएंगे और वो पंदर भव कौन तो साथ भव देव लोग के और आट भव मनुश्य के उतने में आप नियमा मोक्स में जाने वाले हो ये सम्यक दर्सन की हाजरी में अगर आपका आयुश्य का बंद हुआ तो अपना सम्यक दर्सन कैसा है आता है जता रहा आता है जता है जता है और उसके हिसाब से जब आईश्य का बंध हुआ तब सम्यक दर्सन के हाजरी नहीं होती है तब अपने संसार इतना लंबा हो गया है जबी भी सम्यक दर्सन के हाजरी में बंध हुआ तो पंद्रा भौ से ज़्यादा आपका होगा नहीं और आपको स्ट्री वेद में आना नहीं पड़ेगा वो सम्यक दर्सन की हादरी में नरक गती बंद हो जाती है, तिर्यंज गती बंद हो जाती है, स्थ्री वेद नपुन्सक वेद बंद हो जाता है, ये सब सम्यक दर्सन की strength है सबसे सर्वसेश पूरुश ही हुआ न, स्थ्री वेद तो फिर सेकेंड ही हुई रही हां तो तिर्थंकार कि इसलिए तो पुरुष वयद में होता है तिर्थंकारी yeah एक exception थे हैस्ट control मली नाद्बगवान więc it's a thank you so much okay oda